हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल Talk with Punit में। दोस्तों, आज के इस नोटिफिकेशन में हम आपको बताने वाले हैं IOCL नई भर्ती 2020 के बारे में। Indian Oil कॉरपोरेशन लिमिटेड में चार सौ बयासी पदों पर भर्ती आई हुई है और यहाँ पे जो योग्यता है वो है ITI, बारहवीं, Diploma और ग्रेजुएट। अगर आप ITI पास हैं, बारहवीं पास हैं, Diploma पास हैं या फिर ग्रेजुएट पास हैं, सभी के लिए वैकेंसी है। ठीक है, किसी भी स्टेट से कोई भी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर नो फी है, आपको कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस वगैरह यहाँ पे नहीं देना है। ठीक है, तो मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, साथ में किसी भी स्टेट से कोई भी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकता है। ठीक है, सभी स्टेट के लिए यहाँ पे वैकेंसी आई हुई है। तो दोस्तों, इसी वैकेंसी के बारे में आज मैं आपको सारी जानकारी दूंगा, स्टेप बाय स्टेप दूंगा और डिटेल में दूंगा। तो वीडियो को पूरा देखना है और लास्ट तक देखना है, तभी आपको इसकी पूरी जानकारी समझ में आएगी। और दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। ठीक है, सभी के लिए वैकेंसी है, तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों, एक सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लेना, ताकि जितनी भी गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन होते हैं वो सभी आपको मिलते रहें। मैं डेली रोज़ाना आपके लिए गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशंस लाता रहता हूं, तो सभी प्रकार के नोटिफिकेशन को पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं Indian Oil कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी IOCL की वैकेंसी के बारे में। तो दोस्तों, इसका जो एप्लीकेशन मोड होगा, इसके लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा। ऑल इंडियन कैंडिडेट्स, किसी भी स्टेट से कोई भी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकता है। जॉब लोकेशन आपका ऑल ओवर इंडिया होगा। भारत के सभी स्टेट के लिए वैकेंसी आई हुई है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आपको इसकी सारी जानकारी मिल जाएगी। बात करें अगर हम यहाँ पे वैकेंसी की, तो दोस्तों यहाँ पे दो तरीके की वैकेंसी है, एक टेक्नीशियन अप्रेंटिस की और दूसरी ट्रेड अप्रेंटिस की। ठीक है, तो इसमें मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, टेलीकम्युनिकेशन और इंस्ट्रूमेंट वाले कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा ट्रेड अप्रेंटिस की बात करें तो human resource, account and finance, data entry operator और इसके अलावा डोमेस्टिक डाटा एंट्री ऑपरेटर की यहाँ पे वैकेंसी आई हुई है। तो यहाँ पे ITI वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, बारहवीं वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, प्लस में Diploma और ग्रेजुएशन वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी कितनी है? चार सौ बयासी पोस्ट है। सैलरी जो मिलेगा वो आपको एज पर अप्रेंटिसशिप रूल यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग जितना मिलता है उतना आपको यहाँ पे मिलेगा। ठीक है, एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो यहाँ पे नो एप्लीकेशन फ़ीस है, किसी प्रकार का कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस आपको यहाँ पे नहीं देना है। एज लिमिट की बात करें तो ये जो वैकेंसी है जनरल वालों के लिए 18 से लेकर के 24 साल तक के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में 18 से 27 साल और एससी एसटी में 18 से 29 साल तक के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं।
इसके अलावा अगर हम बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, तो जैसा कि मैंने बताया था टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए यहाँ पे थ्री ईयर यहाँ पे आप देख सकते हैं और two year enough lateral entry ITI, ठीक है। अगर आपने ITI कर रखा है, ठीक है, और ITI आपका मिनिमम वन ईयर का है, या फिर अगर आपने फुल टाइम Diploma कर रखा है तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आफ्टर ITI अगर आपने Diploma कर रखा है तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैकेनिकल में, ऑटोमोबाइल में, इलेक्ट्रिकल में, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रो कम्युनिकेशन, इसके अलावा electronic and communication engineering, telecommunication engineering, electronic and radio communication engineering, instrument and control में भी कर सकते हैं। इसके अलावा instrument and process control engineering और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग वाले कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। अगली वैकेंसी है यहाँ पर असिस्टेंट ह्यूमन रिसोर्स की। ये जो वैकेंसी है बैचलर डिग्री वाले कैंडिडेट्स के लिए, अगर आप ग्रेजुएट हैं तो इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही अकाउंटेंट में यहाँ पे मांगा हुआ है three time full time bachelor degree, ठीक है। अगर आपने फुल टाइम बैचलर डिग्री कर रखा है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। वहीं बात करें डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, तो अगर आप बारहवीं पास हैं तो इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम क्वालिफिकेशन यहाँ पे बारहवीं पास है, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें डोमेस्टिक डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, तो ये स्किल सर्टिफिकेट होल्डर्स के लिए हैं। अगर आप बारहवीं पास हैं, ठीक है, और आपके पास जो है तो skill certificate of domestic data entry operator का है, तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इसकी सारी जानकारी आपको इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में डिटेल में मिल जाएगा, आपको उसको बस डाउनलोड करना है और अच्छे से पढ़ना है। सिलेक्शन प्रोसेस जो होगा वो आपका रिटन टेस्ट के बेस पर आपका यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा, ठीक है। और एक चीज़ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फॉर्म की जो शुरुआत होगी वो चार नवंबर 2020 से आप लोग इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं और फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट होगी वो कब होगी, बाईस नवंबर 2020 तक, ठीक है। तो 22 नवंबर 2020 तक आप लोग इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर, ताकि व्हाट्सअप पे भी, ताकि आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं, दसवीं पास, बारहवीं पास, ITI pass, diploma, graduate, उन सभी को इस वैकेंसी के बारे में जानकारी हो सके। क्योंकि नॉलेज शेयर करोगे ना तो बेनिफिट आपका ही होगा। आज आप इस वैकेंसी के बारे में दूसरे को बताओगे तो कल को वो पर्सन भी आपको किसी वैकेंसी के बारे में बताएगा, ठीक है। तो वीडियो को एक दूसरे के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। बात करें कैसे अप्लाई करना है, तो दोस्तों अप्लाई करने से पहले सबसे पहले क्या करना है, आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है और उसको एक बार अच्छे से पढ़ना है। वो अभी मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है, कि कैसा इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, उसको एक बार देखना है और अच्छे से पढ़ना है। और कोई भी डाउट होगा तो आप लोग मुझे कमेंट कीजिएगा, ठीक है, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा, सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर आपको कमेंट नहीं करना है तो आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ सकते हैं, हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसके माध्यम से भी आप लोग मुझसे सजेशन पा सकते हो, ठीक है। आप मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हो, मैं आपके मैसेज का रिप्लाई दे दूंगा। तो सबसे पहले एक बार इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को देखते हैं, कैसा इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और वहाँ पे कौन-कौन से डिटेल्स वहाँ पे प्रोवाइड की हुई है। बाकी सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स, अप्लाई नाउ का लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आप इस फॉर्म को फिल करना चाहते हैं तो अप्लाई नाउ का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए एक बार देखते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को। तो फ्रेंड्स, ये है Indian Oil कॉर्पोरेशन लिमिटेड के द्वारा जारी किया गया ऑफिशियल नोटिफिकेशन। और जैसा कि आप यहाँ पे स्टार्टिंग में देख सकते हैं, 30 अक्टूबर 2020 को इस नोटिफिकेशन को रिलीज़ किया गया था। और यहाँ पे जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा वो कब से होगा, 4 नवंबर 2020 से। और फॉर्म के भरने की जो लास्ट डेट है 22 नवंबर 2020 तक आप लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही 30 नवंबर को यहाँ पे रीकॉकिंग ऑफ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा। तो सारी जानकारी इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में प्रोवाइड की हुई है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। अब जैसा कि मैंने बताया था कि सभी स्टेट के लिए वैकेंसी है, तो टोटल वैकेंसी यहाँ पे कितनी है, 482 यहाँ पे अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी है, ठीक है। और सभी स्टेट के लिए है, वेस्टर्न रीजन के लिए भी है, साउथर्न रीजन के लिए भी है, ईस्टर्न के रीजन के लिए भी है, ठीक है, और साउथर्न रीजन के लिए भी है। इसके अलावा साउथर्न ईस्टर्न के लिए, यानी कि सभी के लिए वैकेंसी है। अगर आप यहाँ डिटेल में देखोगे तो पूरा आपको टेबल मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो गुजरात के अंदर वैकेंसी है, ठीक है, mechanical, electrical, T N D I, human resource, account finance. इसके अलावा गुजरात के अंदर है, राजस्थान के अंदर है, वेस्टर्न रीजन देखोगे तो वेस्ट बंगाल के अंदर है, बिहार के अंदर वैकेंसी है। वहीं अगर हम बात करें तो असम में वैकेंसी है, उत्तर प्रदेश के अंदर है, ठीक है, उड़ीसा में भी वैकेंसी है, छत्तीसगढ़ में भी वैकेंसी है, झारखंड के अंदर वैकेंसी है। नॉर्दर्न रीजन में बात करें तो हरियाणा के अंदर भी वैकेंसी है, ठीक है, पंजाब में है, दिल्ली में है, उत्तर प्रदेश में है, उत्तराखंड में है, राजस्थान के अंदर है, हिमाचल प्रदेश के अंदर वैकेंसी है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो तमिलनाडु के अंदर वैकेंसी है, कर्नाटका में है, आंध्र प्रदेश के अंदर है, ठीक है। तो टोटल जो वैकेंसी है वो कितनी है, 482 वैकेंसी है। अब जैसा कि मैंने बताया था, ITI वाले अप्लाई कर सकते हैं, Diploma वाले अप्लाई कर सकते हैं, इसके अलावा ग्रेजुएशन वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, 12वीं पास भी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारी जानकारी है। इसके अलावा जो हमारे फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट्स होते हैं, ठीक है, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। सारी जानकारी आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए डिटेल में आपको यहाँ पे बताया हुआ है कि अगर आप टेक्नीशियन अप्रेंटिस मैकेनिकल के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके पास 3 ईयर और 2 ईयर का यहाँ पे लेटर एंट्री से ITI होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और आपके पास फुल टाइम Diploma है तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सारी जानकारी वही चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड की हुई हैं, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। 12वीं pass data entry operator fresher के लिए है, इसके अलावा स्किल सर्टिफिकेट के लिए भी है, ठीक है। तो सारी ही जानकारी आपको यहाँ पे प्रोवाइड की हुई है। <clears throat> इसको आपको डाउनलोड करना है और अच्छे से पढ़ना है। एज क्राइटेरिया जो मैंने बताया था वो सारा कुछ आप यहाँ पे देख सकते हो। 18 से 24 साल मिनिमम यहाँ पे एज है, ठीक है। साथ ही यहाँ पे जो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग होगी वो कितनी होगी वो आप यहाँ पे देख सकते हो। टेक्नीशियन अप्रेंटिस इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और टीडीआई के लिए 1 ईयर का है। Trade apprentice assistant HR accountant के लिए 1 ईयर का, और डाटा एंट्री ऑपरेटर और डोमेस्टिक डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए कितना होगा, 15 मंथ का यहाँ पे आपको ट्रेनिंग होगा, ठीक है। इसके अलावा जो स्टिपेंड जो आपको मिलेगा यानी कि जो सैलरी मिलेगा वो आपको अप्रेंटिसशिप रूल 90-20 के अकॉर्डिंग मिलेगा, ठीक है, जो यहाँ पे आप देख सकते हो। साथ ही जो मैंने एज में रिलेक्शन के लिए बताया था वो यहाँ पे आप देख सकते हो, 5 साल का एज में रिलेक्शन मिलेगा आपको एस सी एस टी के लिए और ओबीसी के लिए 3 साल का, ठीक है। तो सारी जानकारी आपको यहाँ पे प्रोवाइड की हुई है। कैसा सिलेक्शन प्रोसेस होगा, तो यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो आपका रिटन टेस्ट के बेस पर आपका सिलेक्शन होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, ठीक है, 100 क्वेश्चन होंगे 100 मार्क्स के, ठीक। और यहाँ पे ईच करेक्ट आंसर के लिए आपको 1 मार्क मिलेगा। और यहाँ पे सबसे अच्छी बात यह है कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नो नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है। रॉन्ग आंसर पे आपका नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं होगा। तो इसका पूरा मैं सिलेबस आपको बना करके दे दूंगा, कैसा क्वेश्चन आएगा, किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो इसका पूरा मैं आपको एक सिलेबस बना करके नेक्स्ट वीडियो में लेकर के आऊँगा। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको लाइक करो और कमेंट करो, ठीक है। जितने ज़्यादा लाइक्स मिलेंगे, जितने ज़्यादा कमेंट्स मिलेंगे, तो मुझे क्या होता है, मोटिवेशन प्रोवाइड होता है, तभी मैं इस वैकेंसी के लिए आपको सिलेबस ला करके देता हूँ, लास्ट ईयर्स के पेपर्स ला करके देता हूँ, ठीक है। तो जितने ज़्यादा लोग लाइक करोगे, कमेंट करोगे, तो इसके नई वीडियो आएगी, उसमें क्या क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस होगा, कैसे क्या कुछ होगा, वो सारी जानकारी आपको यहाँ पे मिलता रहेगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाइक करें और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इसी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।